गुड मॉर्निंग ट्रेनीज, आज का हमारा टॉपिक है क्रैंककेस उत्सर्जन नियंत्रण प्रणाली। इस टॉपिक के अंतर्गत आज हम जानेंगे क्रैंककेस में प्रदूषण के स्रोत, positive crankcase ventilation system क्या है, positive crankcase ventilation system का कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, उसका एक महत्वपूर्ण भाग पीसीवी वाल्व और तथा पॉजिटिव क्रैंककेस वेंटिलेशन की कार्यविधि। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, क्रैंककेस में प्रदूषण के स्रोत। कंबशन चैम्बर में स्ट्रोकों के दौरान कुछ एयर फ्यूल मिक्सचर या अजला मिक्सचर पिस्टन या पिस्टन रिंगों द्वारा लीक होकर क्रैंककेस में पहुंचता है। इन गैसों को ब्लो बाई गैसों के नाम से जाना जाता है। ये अधिकतर बिना जले हुए हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। Crankcase ventilation, एक इंटरनल कंबशन इंजन में क्रैंककेस में अवांछित गैसों के को निकालने के लिए क्रैंककेस वेंटिलेशन सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। पहले के इंजनों में इन गैसों को क्रैंककेस की सील द्वारा तथा बाद के इंजनों में एक ट्यूब द्वारा वायुमंडल में छोड़ा जाता था। आप इसको इस चित्र में देख सकते हैं। पुराने समय की गा-, गाड़ियों में ये ब्रीदर ट्यूब दे, दे रखी है और ये दे रखी है जिसके द्वारा वायुमंडल में वो ट्यूब जिसके द्वारा वायुमंडल में इन गैसों को छोड़ा जाता है। Positive crankcase ventilation system, आजकल की गाड़ियों में पॉजिटिव क्रैंककेस वेंटिलेशन सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। इस सिस्टम में क्रैंककेस के प्रदूषण यानी ब्लो बाई गैसों को वापस कंबशन चैम्बर में पहुंचाया जाता है। पॉजिटिव क्रैंककेस सिस्टम का मुख्य उद्देश्य होता है कि इस क्रैंक केस के भीतर जो भाप हैं, ऑयल की भाप और ब्लो बाई गैसें जो आई हुई हैं, उनको वायुमंडल में जाने से रोका जाए ताकि पॉल्यूशन कम हो और इंजन की एफिशिएंसी भी बढ़ाई जा सके। पॉजिटिव क्रैंककेस वेंटिलेशन सिस्टम का कंस्ट्रक्शन, इस सिस्टम में एयर क्लीनर के बाद या थ्रोटल बॉडी के मध्य के पहले, इन दोनों के मध्य के बीच में क्रैंक केस में एक ब्रीदर लाइन दी जाती है और क्रैंक केस के दूसरे सिरे पर वेंटिलेशन लाइन दी जाती है जिसके मध्य में पॉजिटिव क्रैंक केस वाल्व लगा रहता है तथा इसका दूसरा सिरा इनलेट मैनिफोल्ड या थ्रोटल बॉडी में लगा रहता है। अब देखिए ये क्रैंक केस है, इसमें ये एयर क्लीनर के पास से ये ब्रीदर लाइन दे रखी है और ये दो देखिए ये positive crankcase ventilation valve है और ये वेंट लाइन है जो इनलेट मैनिफोल्ड पे या थ्रोटल बॉडी पे दी जाती है। इस प्रकार इसका ये कंस्ट्रक्शन रहता है। पीसीवी वाल्व इस सिस्टम का महत्वपूर्ण भाग होता है जो कि इस सिस्टम को चलाता है। यह एक वन वे वाल्व होता है।
जो कि स्प्रिंग लोडेड होता है। इस वाल्व का एक सिरा क्रैंककेस में तथा दूसरा सिरा इनलेट मैनिफोल्ड में कनेक्ट रहता है और इन दोनों के प्रेशर के अंतर पर तथा इनलेट मैनिफोल्ड के वैक्यूम के अनुसार ये वाल्व कार्य करता है। देखिए चित्र में देखिए, ये यहाँ से क्रैंककेस की वेपर जाती है और यहाँ से इनलेट मैनिफोल्ड से जुड़ा रहता है, तो यहाँ इस पर वैक्यूम का प्रभाव रहता है। एक निश्चित प्रेशर, चाहे वो अगर ये निश्चित प्रेशर यहाँ से मिल जाएगा क्रैंककेस से तो ये प्लंजर उठ जाएगा, और वैक्यूम अगर इसको उठा लेगा इतने प्रेशर से तो उस वैक्यूम के द्वारा ये उठ जाएगा। ये वाल्व ऐसा है कि दोनों तरफ से वर्किंग करेगा, मतलब यहाँ से भी उठ सकता है, यहाँ से भी, लेकिन ये खुलेगा एक ही दिशा को। इस प्रकार ये पीसीवी वाल्व कार्य करता है। Positive crankcase ventilation system की कार्यविधि। इंजन की रनिंग कंडीशन में इंजन की ब्लो बाई गैसों से क्रैंककेस में प्रेशर बनता है। पीसीवी वाल्व की सहायता से इनलेट मैनिफोल्ड में जाने वाली गैसों एवं वेपर को नियंत्रित किया जाता है, जो इनलेट मैनिफोल्ड के वैक्यूम या क्रैंककेस के प्रेशर से ओपन होता है तथा क्रैंककेस की ब्लो बाई गैसों को इनलेट मैनिफोल्ड द्वारा कंबशन चैम्बर में जाने देता है। इस सिस्टम में ब्रीदर लाइन अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि एयर के सर्कुलेशन के लिए आवश्यक होता है कि अगर एयर निकलने की व्यवस्था है तो एयर के आने की व्यवस्था भी रहे। Positive crankcase ventilation system मुख्य रूप से तीन प्रकार से कार्य करता है। जब इंजन आइडियल या मंद गति पे होता है तो ब्लो बाई गैसें उस टाइम पे कम बनती हैं। इस स्थिति में इनलेट मैनिफोल्ड पर प्रेशर कम रहता है और वैक्यूम ज़्यादा रहता है, जिसके वैक्यूम के प्रभाव के कारण पॉजिटिव क्रैंककेस वाल्व का प्लंजर स्प्रिंग के दबाव के विपरीत खुलता है और हवा और ब्लो बाई गैसें इनलेट मैनिफोल्ड या थ्रोटल बॉडी पे जाने देता है। अब इस सिस्टम में देखिए आइडियल कंडीशन है, आइडियल है तो इस कंडीशन में क्या होता है, ये इनलेट मैनिफोल्ड पे वैक्यूम ज़्यादा होता है, प्रेशर कम होता है, तो ये वाल्व को खोलेगा। वाल्व तो पूरा खुला है लेकिन ब्लो बाई गैसें कम बनी है, तो हवा में ब्लो बाई गैसों का फ्लो कम होता है, तो कम मात्रा में इस कंडीशन में कम मात्रा में ब्लो बाई गैसें इंजन में प्रवेश करती हैं। दूसरी कंडीशन में जब एक्सीलेटर दिया जाता है और इंजन पर लोड ज़्यादा होता है तो उस समय में क्या होता है, क्रैंककेस में ब्लो बाई गैसें ज़्यादा आती हैं, लेकिन इनलेट मैनिफोल्ड पर लो वैक्यूम रहता है जो कि कुछ मात्रा में ही खोल पाता है पॉजिटिव क्रैंककेस वाल्व को, तो कम मात्रा में खोलता है तो उसको फिर ये क्रैंककेस का प्रेशर भी उसमें सपोर्ट करता है तो थोड़ा खुलता है, और इस बार, बार जो हवा जाएगी उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, ब्लो बाई गैसें जाती हैं। इस प्रकार ये सिस्टम काम करता है। इस सिस्टम में क्या होता है, इस वाली कंडीशन में जिसमें एक्सीलेटर ज़्यादा है, हाई स्पीड रहती है इंजन की, लो मैनिफोल्ड वैक्यूम रहता है, लेकिन फ्लो मैक्सिमम होता है ब्लो बाई गैसों का। तीसरी कंडीशन होती है जब इंजन मैनिफोल्ड पे बैक प्रेशर होता है, चाहे वो बैक फायर के कारण हो, उस कंडीशन में क्या होता है, ये पीवी पीसीवी वाल्व का प्लंजर अपनी सीट पे बैठ जाता है, क्योंकि वो वैक्यूम से खींचता है, प्रेशर से तो दबेगा, तो दब के वो अपनी सीट पे बैठ जाता है। इस प्रकार क्या होता है, इस कंडीशन में फ्लो ब्लो बाई गैसों का फ्लो नहीं होता है, हाई स्पीड रहती है, इनलेट मैनिफोल्ड पे प्रेशर रहता है और फ्लो गाड़ी उस जब वाल्व बंद है तो फ्लो का मतलब ही नहीं होता, फ्लो नहीं होता। इसको एक चित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। ये देखिए, ये बनाया हुआ है crankcase Ventilation का ये चित्र। चित्र को देखिए, इसमें ये ब्रीदर हाउस है, यहाँ से हवा आएगी एयर क्लीनर के बाद, और ये है पीसीवी वाल्व और यहाँ से वेंट लाइन गई है सीधे इनलेट मैनिफोल्ड पे। ये बनी है ये ब्लो बाई गैसें जो आती हैं और यहाँ से हवा अंदर आई, ये हवा के साथ ब्लो बाई गैसें positive crankcase ventilation valve पे पहुंची और एक निश्चित प्रेशर या यहाँ से वैक्यूम होने के बाद ये यहाँ इनका फ्लो स्टार्ट हो जाता है। ये फ्लो दिखाया था मैंने, दो वहाँ तीन कंडीशन बताई थी, यहाँ ये कंडीशन देखिए, पहली वाली में आइडियल कंडीशन में वैक्यूम के कारण पूरा वाल्व खुला हुआ है और हवा ज़्यादा मात्रा में यहाँ से जाएगी और यहाँ से इनलेट मैनिफोल्ड से होते हुए कंबशन चैम्बर में पहुँचेगी। इस सिस्टम में पहले भी बताया था मैंने, क्योंकि ब्लो बाई गैसें कम बन रही हैं तो कम बनेगी तो जाहिर सी बात है कि कम पहुंचेंगी, हवा के साथ ब्लो बाई की मात्रा कम होती है आइडियल स्पीड में। दूसरी कंडीशन ये है, इसमें स्पीड ज़्यादा होती है, प्रेशर तो इनलेट मैनिफोल्ड पे जो होता है वैक्यूम कम होता है तो ये वाल्व भी कम खुलता है, और यहाँ प्रेशर ज़्यादा है तो प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से खुला तो रहता है और इसमें से होके गैसें पहुँचती हैं। अब ये जो हवा के साथ ब्लो बाई की मात्रा इसमें ज़्यादा होगी, क्योंकि ये एक्सीलेटर की स्थिति है, यहाँ ब्लो बाई गैसें ज़्यादा बन रही हैं, ज़्यादा बनेंगी तो हवा के साथ ज़्यादा मात्रा में ब्लो बाई गैसें जाती हैं। इस प्रकार यह सिस्टम काम करता है। इसको एक एनिमेटेड वीडियो के जरिए जानने का प्रयास करते
बात करते हैं सिस्टम के कंस्ट्रक्शन की, तो एयर फिल्टर के बाद और थ्रोटल बॉडी के पहले एक ब्रीथिंग लाइन प्रोवाइड की जाती है जो कि इंजन के क्रैंक केस के साथ कनेक्ट होती है। अब उसी क्रैंक केस के एक सिरे के ऊपर पीसीबी वाल्व लगाया गया होता है जो कि वेंटिलेशन लाइन के साथ कनेक्ट होता है और वेंटिलेशन लाइन का दूसरा सिरा कनेक्ट किया जाता है थ्रोटल बॉडी या फिर इनटेक मैनिफोल्ड के साथ। वर्किंग की बात की जाए तो इंजन की रनिंग कंडीशन में क्रैंक केस में ब्लो बाय गैसेस के कारण प्रेशर बिल्टअप होगा और एक स्पेसिफिक प्रेशर पहुंच जाने पर पीसीवी वाल्व ओपन हो जाएगा और गैसेस को पहुंचा देगा सीधा इंटेक मैनिफोल्ड में, जिसके कारण इंजन उन गैसेस को एज अ फ्यूल यूज करेगा और एफिशिएंसी और परफॉर्मेंस दोनों में फर्क आएगा। अब इस प्रोसेस को पॉसिबल करने में ब्रीथिंग लाइन अपना मेन रोल अदा करती है, क्योंकि एयर सर्कुलेशन करने के लिए एयर को बाहर निकालने के साथ-साथ चैम्बर के अंदर फ्रेश एयर को भी एंटर करवाना पड़ता है। अब बात करते हैं पीसीवी वाल्व की, जो कि पूरी की पूरी सिस्टम को चलाता है। अब जो पीसीवी वाल्व है वो एक यूनिडायरेक्शनल स्प्रिंग लोडेड वाल्व है। अब ये वाल्व का एक सिरा इंटेक मैनिफोल्ड और दूसरा क्रैंक केस के साथ कनेक्ट होगा और इन दोनों के प्रेशर डिफरेंस के ऊपर ही ये चीज काम करेगी। यानी कि अगर व्हीकल आइडल खड़ा है, आप एक्सेलेरेटर नहीं दे रहे हैं, तो इंटेक मैनिफोल्ड में इतना वैक्यूम नहीं होगा कि वो वाल्व को ओपन कर सके। अब जैसे ही आप एक्सेलेरेटर प्रोवाइड करेंगे या फिर एक्सेलेरेटर पेडल को प्रेस करेंगे तो तुरंत ही जो इंटेक मैनिफोल्ड का वैक्यूम है वो स्प्रिंग को कंप्रेस करके वाल्व को ओपन कर देगा, या फिर उसकी दूसरी साइड क्रैंक केस के अंदर अगर जरूरत से ज्यादा ब्लो बाय गैसेस आ गए हैं तो वो भी स्प्रिंग को कंप्रेस करके वाल्व को ओपन कर देगा।
आशा करता हूँ आपको आज का टॉपिक समझ में आया होगा। धन्यवाद।